ख़त्म को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज के इस वीडियो में सीख लेते हैं। ख़त्म होने का मतलब होता है किसी चीज़ का समाप्त हो जाना। तो ख़त्म को आप एंड कह सकते हैं। ध्यान रखिएगा, इस एंड की स्पेलिंग ई एन डी होती है, E N D end. Over भी कह सकते हैं, O V E R over, और फिनिश कह सकते हैं, F I N I S H finish. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि फिल्म दस मिनट में ख़त्म हो जाएगी, तो आप कह सकते हैं the movie will end in ten minutes. The movie will end in ten minutes. या अगर आप ये कहना चाहें कि वह रात के खाने से पहले अपना होमवर्क ख़त्म करना चाहता है, तो आप कह सकते हैं he wants to finish his homework before dinner. He wants to finish his homework before dinner. या अगर आप ये कहना चाहें कि कृपया गाना ख़त्म होने तक प्रतीक्षा करें, तो आप कह सकते हैं please wait until the song finishes. Please wait until the song finishes.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।